हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। और आज मैं बनाने वाली हूँ सर्दियों वाली aloo gobi matar ki sabzi. बहुत ही tasty बनती है ये सब्जी। तो आइए चलते हैं, बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कढ़ाई को गरम कर ली हूँ और इसमें मैं सरसों का तेल डाल दी हूँ। आप चाहे तो कोई भी तेल डाल सकते हैं जो आप तेल पसंद करते हैं खाना। और फिर इस तरह से इस तेल को मैं कढ़ाई में इस तरह से फैला लूँगी। फिर मैं यहाँ पे गोभी को ऐड करूँगी। तो गोभी को मैंने हल्का सा बॉईल कर लिया, स्टीम दिया है, ताकि जो भी इसमें कीड़े होते हैं वो निकल जाएं। और हल्का बॉईल करने से गोभी भी अच्छे से फ्राई होते हैं। तो देखिए हमारा गोभी फ्राई हो चुका है। अब इसे मैं निकाल लूँगी। तो इस तरह से मैं सारे गोभी को निकाल लूँगी अच्छे से। फिर उसी कढ़ाई में मैं तेल डाल दूँगी और तेल को थोड़ा सा गर्म होने दूंगी। तो जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, इसमें मैं फ़ोरन में जीरा और तेज़पत्ता दूंगी। तो मैं जीरा डाल दी हूँ और तेज़पत्ता, और फिर इसमें मैं दो इलायची दूंगी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं दो इलायची डाल दी हूँ और इसको थोड़ा सा करकने दूंगी। तो हमारा फ़ोरन जैसे ही रेडी हो जाए, इसमें मैं चॉप्ड किया हुआ प्याज डाल दूँगी। तो मैं दो यहाँ दो प्याज यहाँ पे यूज की हूँ और इसको मैं सौटे होने दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। तो जैसे ही हमारा प्याज सौटे हो जाएगा, फिर मैं इसमें अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो डाल दूँगी और फिर इसको भी कुक होने दूँगी दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट इसलिए ताकि जो कच्चापन लहसुन और अदरक का होगा वो निकल जाता है। फिर जैसा कि जानते हैं कि मैं मसाला को अलग से कटोरी में घोल बना के डालती हूँ, तो मैं वही प्रोसेस कर रही हूँ। मैं यहाँ पे एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी हूँ और इसका एक अच्छा सा फाइन घोल बना लूँगी। तो पानी डाल के मैं इसका घोल बना ली हूँ और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। तो मैं इस तरह से मसाला इसलिए यूज करती हूँ ताकि सब्जी में मसाले चिपकते नहीं हों और फ्राई अच्छे से होते हैं। तो इसलिए मैं जब भी कोई सब्जी बनाती हूँ मैं मसाला इसी तरह से यूज करती हूँ। फिर मैं मसाला डाल दूँगी और इसे फिर अच्छे से मिक्स कर लूँगी और तीन से चार मिनट तक इसको कुक करूँगी ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं। तो जैसे ही हमारा मसाला हल्का सा कुक हो जाएगा, देख रहे हैं कि साइड से तेल निकलने लगा है, फिर इसमें मैं टोमेटो का प्यूरी डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पे दो टोमेटो लिया है, उसकी प्यूरी बना ली हूँ ग्राइंडर में और फिर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप चाहे तो टमाटर को काट के भी डाल सकते हैं।
मैं प्यूरी इसलिए यूज़ की ताकि ग्रेवी अच्छा इसका होगा। अब इसमें मैं हरे मटर डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पे फ्रेश हरा मटर यूज किया है, क्योंकि मार्केट में फ्रेश मटर मिलना शुरू हो गया है, तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। और फिर इसे डाल के मैं दो से तीन मिनट तक ऐसे ही कुक करूँगी। तो जैसे ही हमारा ये सब कुक हो जाए, फिर इसमें मैं कसूरी मेथी डाल दूँगी। कसूरी मेथी डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है सब्जी का। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और फिर इसे एक से दो मिनट इसी ऐसे ही चलाते रहूँगी मैं। तो देखिए हमारा मसाला अच्छे से कुक हो गया है। अब इसमें मैं जो गोभी फ्राई की थी वो डाल दूँगी और फिर इसको अच्छे से मिला लूँगी मसालों के साथ, ताकि जो भी मसाले हैं वो गोभी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएं। फिर यहाँ पे मैं आलू जो है वो बॉईल करके रखी थी, तो उसको मैं इस तरह से देख रहे हैं कैसे तोड़ तोड़ के डाल रही हूँ। तो इस तरह से हमें तोड़ तोड़ के डालना है आलू को अच्छे से। तो मैं यहाँ पे डाल दी हूँ और फिर इसको भी अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। तो इसी तरह से मैं मिक्स कर ली हूँ इसको अच्छे से। और इसे इस तरह से दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है, ताकि जो भी मसाले ये आलू और गोभी में अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर मैं इसमें पानी डाल दी हूँ। तो पानी आप अपने ग्रेवी कितना रखना है आपको, रोटी या चावल के साथ खाना है उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा और, क्योंकि इसे हमें बॉईल करना है दस मिनट के लिए अच्छे से, तो मैं डाल के ढक दूँगी इसको। तो इसको कवर कर दी हूँ। अब देखिए इसमें बॉईल आ गया है, तो मैं हरे धनिया का पत्ता इस पर इसमें डाल दी हूँ। तो इसे मैं कवर करके दस मिनट के लिए और कुक करूँगी, ताकि हमारा गोभी जो है अच्छे से गल जाए। तो देखिए इस तरह से मैं चला ले रही हूँ और मैं चेक कर ली हूँ गोभी हमारा गल गया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी। तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ और इसे मैं अब सर्व कर लूँगी। तो देखिए गर्मा गर्म aloo gobi matar ki sabzi रेडी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप aloo gobi matar ki sabzi बनाइए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। सर्दियों का ये स्पेशल सब्जी होता है। और अपने फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए bye bye and thank you.